हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही चटपटा सा नाश्ता जो खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगती ही है, देखने में भी बहुत सुंदर लगती है। तो चलिए बनाते हैं। उसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ एक बोल में मैंने एक कटोरी आटा लिया है। आप चाहे तो आटा के जगह मैदा भी ले सकते हैं। और इसमें हाफ़ कटोरी मैंने सूजी डाला है। सूजी डालने से ये बहुत ही क्रंची बनती है। अब इसमें थोड़ा सा हम अजवाइन को हाथों से इस तरह मसल के डालेंगे। अब इसमें थोड़ा सा हम नमक डालेंगे। और दो बड़ा चम्मच इसमें हम ऑयल डालेंगे, तेल, रिफाइंड ऑयल, इसे मोयम करने के लिए। अब इन सारी चीज़ों को हाथों से हम मिक्स करेंगे। बहुत ही टेस्टी नाश्ता है ये, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में। आटे में अच्छे से मोयम हो चुका है, ये देखिए अब हाथों से बांधने से ये इस तरीके से बंधने लगी है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक डो तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैंने इसे बना लिया है और ये जा, ना ज़्यादा कड़ा है ना ही ज़्यादा मुलायम है, बिल्कुल इसी तरीके का डो हमें चाहिए। अब तब तक हम इसके स्टफिंग के लिए तैयारी कर लेते हैं। मैंने यहाँ एक कढ़ाई लिया है। अब उसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल जब थोड़ी गर्म हो जाए तो इसमें हम थोड़ा सा जीरा डालेंगे। जब जीरा थोड़ा चटक जाएगी तो इसमें एक टेबल स्पून हम अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। ऐसे हल्का भून लेंगे जब इसका हल्का कच्चापन निकल जाए। ये देखिए लहसुन अदरक अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें हम बॉईल की हुई आलू डालेंगे। मैंने यहाँ आलू को बॉईल करके मैश करके रखा था। सारी आलू को हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, थोड़ी सी चाट मसाला, थोड़े से गरम मसाला पाउडर, कटी हुई हरी मिर्च, हल्दी और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे इसमें। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स करके हम आलू को अच्छे से भून लेंगे। अगर आपको मेरी ये recipe अच्छी लग रही होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब कीजिएगा। ये देखिए मसाला लगभग तैयार हो गया है, स्टफिंग अब बिल्कुल रेडी है। अब इसमें हम थोड़ी सी कटे हुए हरा धनिया डाल देंगे। अब ये स्टफिंग हमारी बिल्कुल तैयार है, आलू भी अच्छे से भुन चुका है। अब गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे। अब मैंने जो आटा तैयार किया था उसकी हम एक बड़ी सी रोटी बेल लेंगे और उस पर जो हमने आलू की स्टफिंग बनाई है उसे अच्छे से हम चारों तरफ लगा देंगे, फैला देंगे अच्छे से। ये देखिए इस तरीके से। अब इसके ऊपर हम इतना ही बड़ी रोटी और एक बेल कर इसके ऊपर हम लगाएंगे और चारों तरफ से अच्छे से दबा देंगे हम, ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। अब इसे हम एक पिज़्ज़ा कटर से साइड से काट लेंगे। आप चाकू से भी काट सकते हैं, आप चाहे तो ऐसे भी कट करके बना सकते हैं, लेकिन मैंने साइड वाले पार्ट को हटा दिया था। इसे भी हम बाद में छोटे-छोटे पीसेस में कट करके फ्राई कर लेंगे। अब इसमें हम इस तरीके से इस तरीके से बीच से काट लेंगे।
बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में, आप इसे ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके बताइएगा आपको मेरी ये recipe कैसी लगी। ये देखिए, इस तरीके से हमें काट लेना है। अब इसका एक पीस हम लेंगे और पहले सबसे पहले सेंटर में हम दोनों कॉर्नर को पकड़ के अच्छे से हाथों से चिपकाएंगे। फिर इसके बैक से हम दोनों को पकड़ कर चिपका देंगे इस तरीके से। ये बहुत आसानी से बन जाती है और देखने में बहुत ही सुंदर लगती है। ये देखिए, इस तरीके से हम बना लेंगे। कितनी बढ़िया बनकर तैयार हुई है। मैं एक और बनाकर दिखा देती हूँ। ये देखिए, पहले हमें सेंटर में दोनों को कॉर्नर को ऐसे पकड़ के चिपका देना है। फिर के इसके बैक साइड से दोनों कॉर्नर को चिपका देना है हमें। बहुत ही ईज़िली बन जाती है, लेकिन देखने में बहुत ही सुंदर लगती है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है, बिल्कुल चटपटा सा। तो इसी तरीके से हम सारे इस तरीके से बना लेंगे। ये देखिए, मैंने सारे बना लिए हैं। अब यहाँ एक कढ़ाई में हम तेल डालेंगे। तेल जब पूरी गर्म हो जाए तो हमने जो बनाई थी उसे एक एक करके हम तेल में डालेंगे। बिल्कुल हाई फ्लेम पे हम रखेंगे अभी और फिर हम मीडियम कर देंगे। ये देखिए, मैंने इसमें डाले हैं। अब इसे धीरे धीरे कुछ देर बाद हम पलट कर पकाएंगे अच्छे से। ये देखिए, ये फ्राई हो चुकी है बहुत अच्छे से। कितना अच्छा कलर आ गया, बिल्कुल क्रंची बनकर तैयार हुई है। बहुत ही टेस्टी और चटपटा सा नाश्ता रेडी है। ये देखिए, मैंने सारे फ्राई कर लिए हैं और बहुत ही टेस्टी सी ये recipe है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइएगा आपको मेरी ये recipe कैसी लगी। बारिश के मौसम में खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी चाय के साथ।